नमस्कार दोस्तों स्वागते आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चेनल में और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नीम के रस याने की नीम के जूस को पीने के लाजवाब फाइदे और इसको किस प्रकार से पीना चाहिए उसका सही तरीका को दिया गया सबसे अच्छा वर्दान साबित होता है आज की इस वीडियो में हम नीम का जूस पीने के फाइदे और नीम के जूस को के से पीना चाहिए इसके बारे में आपको बता रहे हैं नीम के पतों की कड़वा हट की वज़े से बहुत सारे लोग इने चबा चबा कर खा नहीं पाते हैं जब कि नीम का जूस एक सास में पीने से आसानी महसूस होती है नीम के जूस को दवाई समझना चाहिए और इसे एक कप में डाल कर नाक बंद करके एक सास में पी लेना चाहिए इससे सेहत को ढेर सारे फाइदे होते हैं तो चली अब जानते हैं नीम के रस के लाजवाब फाइदों के बारे में दोस्तों क्या आपको पता है कि नीम के रस की दो बंदे आखों के नियमित रूप से अगर डालते हैं तो आखों की रोशनी तेज होती है अगर आँख आने की समस्या हो गई है तो नीम का रस आखों में डालने से यह जल से जल दूर हो जाती है बात करते हैं अगले फाइदे की नीम का जूस मलेरिया की बिमारी को दूर करता है नीम का रस मलेरिया के वाइरस को रोकने में मुदद करता है और इससे लीवर भी मजबूर बनता है जिससे लीवर सही तरीके से वर्क करता है अगले फाइदे की बात करते हैं दोस्तों नीम का जूस प्रती दिन पीने से ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल में रहता है इसलिए अगर आप मदू में याने के डाइबटीस के रोगी है तो नीम का जूस जरूर पीजें अब बात करते हैं अगले फायरे की दोस्तों नीम के पत्तों का रस और शहत को दो एक के अनुपात में मिलाकर पीने से पीलिया की बीमारी में लाब मिलता है इसके लावा दोस्तों पाईरिया होने या फिर दातों में से खून निकलने पर नीम के तने की भीतरी चाल या पत्त को पानी में उबालने और इस पानी से कुल लागने इसे पाइरिया और दातों में खून आने की समस्या से छुटकारा मिलता है इसके लावा यह दातों और मसूडों को स्वस्त बनाए रंगने में भी मदद करता है नीम के फूलों का काड़ा बनाकर पीने से पाइरिया में भी लाब होता है इसके लावा नीम में एंटी इंफलेमेंटरी गोन यानि की तत्व होते हैं जो मुहासों से छुटकारा दिलाते हैं इसलिए नीम का जूस पीने से स्किन साब बन जाती है तो चाकर रंग निकरता है और कील मुहासे भी दूर हो जाते हैं इसके लावा चेचक के निशान मिटाने के लिए नीम का जूस पीने से स्किन की दूसरी बिमारियां जैसे की एक्जीमा और स्माल पोक्स से भी छुटकारा मिलता है इसके लावा नीम का जूस पीने से एक तरफ जहां स्किन को फाइदा मिलता है तो दूसरी और इससे बालों को भी लाप उसता है इससे बाल काले घने और चमकदार बन जाते हैं बालों का गिरना भी कम हो जाता है इसके लावा नीम का जूस पीने से शरीर की अंदरूनी रूप से सफाई हो जाती है ये शरीर के अंद्रूनी गंदगी को बाहर निकाल देता है इससे पाचन तंतर भी मजबूत बनता है और तो और नीम का जूस पीने का सबसे बड़ा फाइदा ये है कि इससे खून की सफाई भी हो जाती है इसके अलावा दोस्तो ये कोलेश्टोयल को कम करने में भी आपकी मिलती है जिससे आपको दिल से संबंदित बिमारिया होने का खत्रा काफी कम हो जाता है नीम का रस महीने में 10 दिन तक पीने से हार्ट अटेक होने का खत्रा काफी कम हो जाता है अब दोस्तो बात करते हैं कि नीम का रस किस प्रकार पीना चाहिए इसको पीने के क्या तरीके ह होते हैं अब वो क्या है चली जानते हैं दोस्तों नीम के रस को पीने से पेले ना को पूरी तरह से दबा देना चाहिए और इससे जल्दी जल्दी पी लेना चाहिए इसके लावा नीम का जूस हमेशा शुबे के समय ही पीना चाहिए इसकी कड़वाट को कम करने के लिए आप इसमें थोड़ा पानी और हलका सा नमक भी मिला सकते हैं इसके अलावा नीम के जूस में आप थोड़ा सा मसाला भी मिला सकते हैं इसके अलावा आप इसमें नमक और काली मिर्च भी मिला कर पी सकते हैं अगर आपको नीम की सुगंद बिलकुल भी पसंद नहीं है तो आप नीम के जूस को 15-20 मिनिट के लिए फिरीज में रख दें या फिर इसमें बर्फ के कुछ टुकडे मिला कर डाल दें और इसे गटा-गट पी जाएं हाला कि नीम के रस को हमेशा तुरंट निकाल कर ताजा ही पीना सेहत के लिए अच्छा माना जाता है और एक बात कभी भी नीम के रस को 30 मिनिट टक स्टोर करके नहीं रखना चाहिए जी हाँ दोस्तो जितना जल्दी हो सके इसे पी लेना चाहिए उतना जल्दी नीम के ताजे रस को ही पीना आपके लिए अच्छा रहेगा तो दोस्तों ये थे नीम के रस के बारे में जानकारी उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप लोग नए है तो चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकन को ज़र दुबाएं बहुत बहुत धन्यवाद